पर बंद कमरे में जिस तरह से नागेंद्र जी ने खरी खोटी सुनाई है भूपेंद्र जी को और संजय जायसवाल जी को, तो एक कहीं न कहीं एक बड़ा सवाल है। और मैंने पहले भी कहा था कि जदयू मुक्त bihar बनाने की दिशा में भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ी है और उस दिशा में वो कार्रवाइयाँ भी की है। भले ही आरसीपी सिन्हा को इसकी चोटें अभी तक एहसास नहीं हुआ है, क्योंकि आरसीपी सिन्हा भी चाहते हैं कि जदयू समाप्त हो जाए। भूपेंद्र यादव का वैक्सीन का असर तो आरसीपी सिन्हा पर जरूर होगा, क्योंकि दोनों के जुगलबंदी भी रहे हैं। पर जो भाजपा के अंदर इस बात को लेकर क्षोभ है, उसका असर व्यापक दिखेगा।
भारतीय जनता पार्टी के bihar प्रभारी भूपेंद्र यादव अगर bihar में हो तो सियासत में खलबली मची जाती है। हालांकि ये मामला भारतीय जनता पार्टी का है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के भूपेंद्र यादव पर क्या कुछ कहेंगे RJD के पूर्व विधायक और मुख्य प्रवक्ता भाई शक्ति सिंह यादव जी, ये बताइए कि भूपेंद्र यादव इन दिनों patna में है।
देखिए, भूपेंद्र यादव जी और संजय जायसवाल जी जो BJP के अध्यक्ष हैं, कल जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिन्हा जी से मिलने गए थे। इस बात को लेकर के भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेताओं और आरएसएस संगठनों में काफ़ी क्षोभ है, नाराजगी है। भले ये बात मीडिया में नहीं आई, पर बंद कमरे में जिस तरह से नागेंद्र जी ने खरी खोटी सुनाई है भूपेंद्र जी को और संजय जायसवाल जी को, तो एक कहीं न कहीं एक बड़ा सवाल है। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि भारतीय जनता पार्टी किसी के रहमो करम पर नहीं है और भारतीय जनता पार्टी को जिस तरह से डिमोरलाइज करने के लिए भूपेंद्र यादव जी और संजय जायसवाल जी आरसीपी जी से मिलने उनके दफ्तर में गए, उन्हें मुख्यमंत्री से मिलना चाहिए था, उन्हें आरसीपी से नहीं मिलना चाहिए था। इसको लेकर के काफ़ी नाराजगी हुई है। भले ये खुल करके बातें सामने नहीं आई है, हालांकि दुखी होकर के भूपेंद्र यादव patna लौट गए। मामला कहीं न कहीं कड़वाहट में तब्दील होते जा रहा है।
लगता है कि आने वाले कुछ दिनों में इसका असर होगा।
भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व पूरी तरह से अजगर की मुद्रा में है और अजगर की मुद्रा में है, निगलना चाहती है जदयू को। और मैंने पहले भी कहा था कि जदयू मुक्त bihar बनाने की दिशा में भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ी है और उस दिशा में वो कार्रवाइयाँ भी की है। भले ही आरसीपी सिन्हा को इसकी चोटें अभी तक एहसास नहीं हुआ है, क्योंकि आरसीपी सिन्हा भी चाहते हैं कि जदयू समाप्त हो जाए और इस दिशा में वो फ्रेंडली वर्क भी कर रहे हैं।
तो वो राष्ट्रीय अध्यक्ष है, वो क्यों चाहेंगे कि उनकी पार्टी समाप्त हो?
क्योंकि जिनको बनाया गया सबको पता है, उन खुद असहज महसूस कर रहे हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल में हमको अलग करने के लिए ही राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया, क्योंकि एक को मिलना है तो हमको राष्ट्रीय अध्यक्ष के क्वारंटीन कर दिया गया है। तो ये मामला कहीं ना कहीं दुख भरा है उनके लिए और भाजपा के अंदर इसकी बेचैनी है, इस बात को लेकर काफ़ी नाराजगी है कि जिस तरह से मिले हैं भूपेंद्र जी और संजय जायसवाल, इससे भारतीय जनता पार्टी की आभा मरी है bihar के अंदर में। लगता है कि सत्ता लोलुपता के एकदम प्रकाष्ठा पर जाकर करके एक थर्ड डिवीजन वाले विद्यार्थी के सामने सेकंड डिवीजन वाला विद्यार्थी साष्टांग होकर के बात कर रहा है।
तो जिस क्वारंटीन की बात आप कर रहे हैं, तो क्या उसमें भूपेंद्र यादव के वैक्सीन का कोई असर नहीं होगा?
भूपेंद्र यादव का वैक्सीन का असर तो आरसीपी सिन्हा पर जरूर होगा, क्योंकि दोनों के जुगलबंदी भी रहे हैं। पर जो भाजपा के अंदर इस बात को लेकर क्षोभ है, उसका असर व्यापक दिखेगा।
मतलब आने वाले समय में इसका असर दिखेगा।
हमें तो लगता है जल्द दिखेगा। आने वाला समय बहुत लंबा समय, कोई साल भर छह महीने की नहीं है, बहुत जल्द ही दिखेगा इसका असर।
बिल्कुल, तो देखा आपने, यह है शक्ति सिंह यादव, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि जिस तरह से भूपेंद्र यादव patna आए और उन्होंने मुलाकात की, उस मुलाकात के बाद भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी कहीं ना कहीं खेमा बढ़ता दिख रहा है और ऐसे में क्या होगा पूरा एक्शन, ये आने वाले समय में देखने को मिलेगा। सहयोगी नीरज सिंह के साथ Kumar Gautam, News4Nation, Patna.